आज की इस वीडियो में आपको मैं डीप नेक सिंपल कमीज़ की कटिंग करने का जो तरीका सिखाऊंगा, अगर आप ये तरीका सीख जाते हैं तो मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि कोई भी मेजरमेंट को आप बहुत आराम से बना लेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको ये सिंपल कमीज़ की कटिंग करने का तरीका सिखाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जिस नाप से कमीज़ की कटिंग सिखाने वाला हूँ वो मेजरमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे पूरा मेजरमेंट लिखा है, लेंथ, चेस्ट, कमर, hip, sleeves, shoulder, back neck, front neck. और ये बॉडी मेजरमेंट है, इसमें कितना प्लस करेंगे आपको साथ के साथ बताता रहूँगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको मैं जो सिखा रहा हूँ ये सिखा रहा हूँ मैं पेपर पे। तो अगर आपके पास कोई सस्ता कपड़ा है आप उस पर ट्राई करें, अगर आपके पास कोई पेपर वगैरह है उस पर ट्राई करें, क्योंकि जब आप कटिंग करना सीख जाएंगे तो स्टिचिंग बहुत आसान हो जाती है। अब देखिए पेपर को हमने सिंगल रखा है, लेकिन जब कपड़े को हम कटिंग करते हैं ना कभी भी, तो हम इसको ऐसे डबल में फोल्ड रखते हैं। ऑन फोल्ड वाली जो साइड होती है उसको हम अपनी तरफ रखते हैं। ठीक है, इसको इस तरीके से रखेंगे। अब मैं निशान ऊपर की तरफ से यहाँ से लगाता हूँ, यानी कि जो मेरा शोल्डर वाला हिस्सा होता है कमीज़ का वो यहाँ होता है। कई लोग यहाँ से भी निशान लगाते हैं, तो आपकी मर्जी, आप चाहे कैसे भी निशान लगा सकते हैं। फिलहाल के लिए अब हम स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं किस तरीके से आप इसकी कटिंग करेंगे। अब ये वाली जो साइड है ये हमारी ऑन फोल्ड, ऑन फोल्ड वाली साइड है। अब यहाँ से हमें क्या करना है, सबसे पहले नीचे से देखो पेपर मेरा ना बिल्कुल इक्वल एकदम सीधा पेपर है, आपका सीधा नहीं है तो आप निशान लगा लेना। अब यहाँ से मैं ढाई इंच का एक निशान लगा रहा हूँ, ये हो जाएगा तुरपाई फोल्ड के लिए। और दोस्तों इतनी आसान ये कमीज़ आपको बताऊंगा ना मैं कि अगर आपने इसको एक बार देख लिया तो आप किसी के भी मेजरमेंट को बहुत आसान से कटिंग करके बना सकते हो। ये आपका निशान हो गया। अब यहाँ पे जो जो चीज़ें आपको बताऊंगा ध्यान से देखना, उससे फॉलो करना। अब इस निशान से कमीज़ की लंबाई कितनी, अड़तीस, आधा इंच का हम एक्स्ट्रा रखेंगे क्योंकि कंधी में ऊपर दबाव जाएगा। यहाँ पर हम एक निशान लगा लेंगे। दूसरा निशान दोस्तों हम जो लगाएंगे वो लगाएंगे सीधा कमर पे। आर्म लेंथ का भी मैं आपको समझाऊंगा कैसे लगाया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कमर का ये जो जितना मेजरमेंट है ना, ये एक स्टैंडर्ड साइज है। तो स्टैंडर्ड साइज में जो मेजरमेंट आता है वो ज़्यादातर आता है साढ़े चौदह पे। अगर मान लो किसी की हाइट कम ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हो, नहीं तो इसका एक मेजरमेंट होता है। मेजरमेंट वाली वीडियो को आप देख लेना, समझ जाओगे। उसके बाद साढ़े इक्कीस पे हम निशान लगाएंगे हिप का। तो ये जो निशान मैंने लगाए हैं ना, ये तीन, इन तीनों निशानों को स्केल की मदद से सीधा मार्क करेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है आपकी कमर लेंथ है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कमर लेंथ, कमर, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं हिप।
अब यहाँ पे जो हम निशान लगाएंगे, ठीक है, तो ये जो निशान हमारा होगा इसको हम कहते हैं आर्मोल लेंथ, ठीक है। अब यहाँ पे हमने मेन बस्ट का जो नाप लिया उसमें कितना प्लस करेंगे सारी चीज़ बताएंगे, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आर्मोल लेंथ कितनी होगी। दोस्तों अभी जो मैंने एक फार्मूला बनाया ना, ये इतना बढ़िया है कि आप उसको अगर यूज़ करते हैं तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों आपका वर्क करेगा, आप इसे आजमाना। यहाँ पे देखिए शोल्डर, इसको मैं अपनी जबान में तीरा भी बोलता हूँ, कितना लिखा है साढ़े चौदह। बस हमें क्या करना है, जितना भी होगा हमें उसको दो जगह भाग करना है। तो ध्यान से देखो, साढ़े चौदह हमारा तीरा है, साढ़े चौदह का हाफ कितना होगा सवा सात, सवा सात में से आधा इंच कम कर देंगे, कितना बचा पौने सात। बस आपको इंची टेप ऐसे लेना है और पौने सात पे निशान लगा देना है। ये होगी आपकी आर्मोल लेंथ। तो जितना भी शोल्डर होगा आपको इस तरीके से निशान लगाना है। और दोस्तों एक चीज़ याद रखें, ये जो कटिंग मैं आपको बता रहा हूँ इसके अंदर ये जो शोल्डर है इसका मेजरमेंट एकदम परफेक्ट होना चाहिए। अगर आपका इसका मेजरमेंट परफेक्ट है तो ये कटिंग बहुत ही ज़बरदस्त दोस्तों आपकी होने वाली है। अभी आपकी हिप कमर इसी जगह पे जो निशान लगा है इसको हम आर्मोल लेंथ भी बोलते हैं और इसी जगह पे हम चेस्ट का मेजरमेंट भी रख देते हैं। अब काफ़ी लोग कहेंगे सर इसमें अपर बस्ट नहीं रखी, तो अपर बस्ट अगर नहीं नाप लिया आपने तो उसका सोल्यूशन मैं इसी में समझा दूंगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पूरी मार्किंग हो गई। अब इस जगह पर हम यहाँ पे देखिए चेस्ट कितनी लिखी है पैंतीस, इसमें प्लस करेंगे हम तीन इंच। अब मेरा हाथ थोड़ा उल्टा जाएगा तो मैं तीन प्लस करूँगा। कमर कितनी है बत्तीस, इसमें करेंगे हम दो इंच प्लस। हिप कितनी है सैंतीस, इसमें प्लस करेंगे तीन इंच। अब जो भी नाप बनेगा, जैसे मान लो पैंतीस चेस्ट है, इसमें हमने प्लस करा तीन तो नाप हो गया अड़तीस। अड़तीस को हमें चार जगह भाग करना है तो हमें नाप मिलेगा साढ़े नौ। अड़तीस का आधा उन्नीस, उन्नीस का आधा साढ़े नौ। यहाँ से हमें साढ़े नौ पे एक निशान लगाना है, प्लस यहाँ पे मार्जिन का दो इंच का एक्स्ट्रा में निशान लगाना है, ठीक है। उसके बाद कमर का निशान, कमर का नाप है दोस्तों बत्तीस, प्लस करेंगे तो हो जाएगा चौंतीस, चौंतीस का चौथा भाग होगा साढ़े आठ, प्लस दो इंच का मार्जिन। उसका हिप पे आ जाते हैं, हिप पे सैंतीस और तीन चालीस, चालीस का चौथा भाग दस। अब यहाँ पे चार जितना फोल्ड करेंगे वहाँ पे, यहाँ पे लेंगे हम डेढ़ इंच का मार्जिन। अब यहाँ पे नाप कितना था दस, तो नीचे अगर आप स्ट्रेट बनाना चाहते हो कुर्ती तो दस रख सकते हो, थोड़ा हल्का सा एक्स्ट्रा देना है तो साढ़े दस कर सकते हो, ठीक है। और उसका डेढ़ इंच का मार्जिन चाक फोल्ड के लिए। यहाँ पे हमारी देखिए पूरी मार्किंग बहुत बढ़िया तरीके से हो चुकी है। अभी हम सबसे पहले क्या करेंगे, इस निशान से नीचे वाले निशान को ऐसे मिलाना है और इसको ऐसे सीधा मार्क कर देंगे। फिर इस निशान को ऊपर वाले निशान से मिलाना है, इसको भी हम सीधा मार्क कर देंगे और इसको निशान को हम ऊपर तक लेके आएंगे यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद हमें लेना कर्व स्केल, इस निशान से इस निशान को कुछ इस तरीके से हम मिलाएंगे और यहाँ पे एक निशान लगा देंगे और इससे लेके यहाँ वाले निशान पर इसको ऐसे रखेंगे, बिल्कुल वही स्केल सेम ऐसे निशान लगा देंगे। तो ये मार्किंग हो गई। अब सेम आपको ये भी निशान लगाना है, पहला निशान ये लग जाएगा, दूसरा निशान दोस्तों ये लग जाएगा।
अब यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमने पूरी मार्किंग कर दी। अब ये फिटिंग में अगर आपने लूजिंग जो हमने दी है, हो सकता है भाई ये लूज भी हो सकता है, आपने अगर नाप गलत लिया थोड़ा बहुत, तो अगर लूज टाइट होता है तो हम यहाँ से इसको सिलाई से कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सारा खेल जो होता है वो दोस्तों होता है आपका ऊपर वाले हिस्से का, ठीक है। ये ऊपर वाला हिस्सा आपका परफेक्ट है तो फिटिंग भी परफेक्ट आएगी। तो इसके लिए हमने एक फार्मूला बनाया, इसको आप आजमाना। यहाँ पे आप देखिए ध्यान से, शोल्डर कितना है साढ़े चौदह, तो हम यहाँ पे लिखेंगे साढ़े चौदह, ठीक है। अब हमारे को यहाँ पे क्या करना है, हमें सबसे पहले तो इसके अंदर शोल्डर माइनस करना होता है गले डीप के अकॉर्डिंग। तो जैसे कि गले का डीप आगे का पीछे का कितना सात सात, तो हम इसमें से शोल्डर माइनस करेंगे कितना तीन इंच। तो साढ़े चौदह में से जब तीन जाएगा तो बचेगा आपका साढ़े तेरह, साढ़े बारह, साढ़े ग्यारह। साढ़े ग्यारह का हाफ होगा पौने छः। बस आपको यहाँ पे पौने छः पे एक निशान लगा देना है। ये परफेक्ट हमारा निशान लग चुका। यहीं से हमें दोस्तों पौने तीन इंच इस तरीके से गले ब्रॉड का निशान लगा लेना है। ये निशान मैं ऑन फोल्ड करने के बाद बता रहा हूँ, जब इसे ओपन करेंगे तो ये नाप हमारा बढ़ जाएगा। तो ये आपने निशान समझ लिया किस तरीके से शोल्डर माइनस किया। अब दोस्तों यहाँ पे जो फ्रंट क्रॉस और बैक क्रॉस का निशान है, तो ये इतना ईजी है कि आपको मैं जो तरीका बताऊंगा अगर ये अजमा लेते हो आप दोस्तों, आपकी एकदम परफेक्ट फिटिंग आने वाली है। देखो शोल्डर कितना है साढ़े चौदह, इसमें से माइनस करेंगे तीन, ठीक है। ये अब याद रखना तीन माइनस मैंने किया है तो यहाँ पे आपको कितना मिला था साढ़े ग्यारह, उसका पौने छः। लेकिन ये नाप हमारा शोल्डर का गले डीप के अकॉर्डिंग इधर भी आ सकता था निशान, इधर भी आ सकता था निशान, लेकिन अभी जो मैंने तीन इंच कम करा है ये डीप नेक में काम करेगा, तो कितना बनेगा साढ़े ग्यारह। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो फ्रंट क्रॉस होगा वो होगा कितना साढ़े ग्यारह, और बैक क्रॉस, तो बैक क्रॉस का निशान ये होगा कि बैक क्रॉस हमारा यहाँ पर जितना भी हमारा नाप है ना यहाँ पर जैसे साढ़े चौदह है, इसमें से माइनस कर देंगे दो, तो हमारा नाप बनेगा यहाँ पे साढ़े बारह। तो बस साढ़े बारह हमारा बैक क्रॉस हो गया। बस आपको क्या करना है, फ्रंट क्रॉस कितना है साढ़े ग्यारह, हमें यहाँ पे इस तरीके से साढ़े ग्यारह पे एक निशान लगा देना है। बैक क्रॉस कितना है साढ़े बारह, तो बस हम यहाँ पर सवा छः इस तरीके से बढ़ाकर ऐसे निशान लगा देंगे। ये हमारा बैक क्रॉस का निशान हो गया। तो ये जो मैंने तरीका बना, ये बनाया ना फार्मूला दोस्तों, बहुत ही बढ़िया वर्क करता है, आप इससे आजमाना, फिटिंग एकदम परफेक्ट आएगी, ठीक है। अब इस निशान को हम इससे मिलाएंगे ऐसे, इस निशान को हम मिलाएंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पे हम थोड़ा बहुत अंदर भी जाते हैं तो दोस्तों अंदर जाने से भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, लेकिन ये जो तरीका है ये मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो दो निशान आए हैं ये हमारा फ्रंट क्रॉस का निशान हो गया, ठीक है, ये हमारा बैक क्रॉस का निशान हो गया।
तो ये हमारा कैसे निकला, सिर्फ शोल्डर से। हमने कितना माइनस करा शोल्डर में, फ्रंट क्रॉस के लिए तीन इंच, बैक क्रॉस के लिए दो इंच। तो ये आप कभी भी करोगे ना तो दोस्तों ये इतना कारगर है कि आपकी फिटिंग बहुत बढ़िया आने वाली है, आप आजमा के देखना। और ये शोल्डर का हिसाब है तो हर साइज में अलग अलग शोल्डर होगा, उस हिसाब से आप माइनस प्लस कर सकते हो। अब ये जो निशान हमें मिला है ना, इधर हमें देनी है इसकी सेप। अब सेप देने के लिए दोस्तों यहाँ पर मैं लेता हूँ चौक, क्योंकि मैं चौक से काफ़ी अच्छी सेप बना लेता हूँ, तो चौक से निशान लगा के आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, इस जगह से, अब कई लोग कहते हैं यहाँ पे कितना लेते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर ना पहले एक पैर डाउन कर लेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। कितना करेंगे, सिर्फ क्वार्टर इंच। अब यहाँ से हमें इसको ऐसे नाप लेना है, ये साढ़े छः नाप आया, इसका हाफ कितना हो गया, सवा तीन। बस अब हमें सवा तीन से हल्का सा नीचे करते हुए कुछ इस तरीके से शेप बना देनी है और इसको सवा से डेढ़ इंच पहले इसको मिला देना है। अब मैंने देखो हटा दिया, ये हमारा निशान हो गया किसका, ये हो गया हमारा फ्रंट का। अब इसी तरीके से ये निशान जो आ रहा है, यहीं से हम ऐसे लेते हुए जाएंगे और इससे थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा लेते हुए इस तरीके से यहाँ पर आधा इंच पहले मिला देंगे। कितना पहले, आधा इंच पहले। तो दोस्तों ये हमारा कितना हो गया, और ये आधा इंच पहले हमारा मिल गया, ये हो गया हमारा बैक क्रॉस का निशान। तो यहाँ पे आप देखो हमारी पूरी मार्किंग हो चुकी है। अब हमें सिर्फ इसको कटिंग कर देना, हमारा यहाँ पे पल्ला कटिंग हो जाएगा और बैक पार्ट को भी हम सेम इसी तरीके से कटिंग कर लेंगे। फिर मैं आपको बाजू कटिंग बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आप एक चीज़ समझो, यहाँ तो गला आपका बैक नेक का साथ था, फ्रंट नेक का साथ था। अगर आपका बैक नेक यहाँ पे दस होगा तो बैक का जो शोल्डर होगा ना वो इससे कम कटिंग होगा, यानी कि आप इस शोल्डर को बैक के हिसाब से जो शोल्डर माइनस करते हैं ना, आप बैक के हिसाब से भी डायरेक्ट माइनस कर दो, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। हल्की फुल्की होती है, उससे कोई इतनी दिक्कत नहीं होगी। लेकिन ये जो तरीका आपको बताया ये दोस्तों आपके बहुत ज़्यादा काम आएगा, इसको आप ज़रूर आजमाना। अब यहाँ पर हम करते हैं इसकी कटिंग। तो कटिंग कैसे होगी ध्यान से देखें, सीधा कट फिर डाउन में कट। अब मैं यहाँ पर ना बैक वाले निशान पे, यानी बैक क्रॉस का जो निशान है इसी पे करेंगे। अब यहाँ पे हमने कोई अंदाज़ा नहीं लिया, सीधा मेजरमेंट के अकॉर्डिंग चल रहे हैं हम, ठीक है। और अब इसी निशान पर जो हमने लगाया था ना कटिंग के लिए, इसी निशान को सीधा कट कर लेंगे हम। तो यहाँ पर तो इस मेजरमेंट को मैं निकाल लेता हूँ, ये ज़रूरत पड़ेगी, इसको हम हटा देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जिस तरीके से मैंने इसको कटिंग किया, तो ज़्यादातर क्या होता है कई लोग फ्रंट कटिंग करते हैं, फिर बाद में जब बैक पल्ला कटिंग करते हैं ना तो फ्रंट के निशान पे कटिंग कर देते हैं। तो आप पहले बैक का निशान लगा लीजिए। बैक का लगाने का जब इसको आप इस तरीके से फ्रंट पे रखोगे और फिर उसको जब कटिंग करोगे ना, तो दोस्तों क्या होगा कि आपका एकदम बराबर बैक पल्ला कटिंग होगा। फिर फ्रंट पल्ले को अलग निकाल लो, जैसे मैंने अलग निकाला। अब इसके बाद हम फ्रंट क्रॉस का जो है कटिंग कर देंगे। कहाँ से, यहाँ से आधा इंच नीचे से इसको स्टार्ट करना है और यहाँ पे इस तरीके से कटिंग कर देनी जैसे मैं कर रहा हूँ। अब दोस्तों ना तो इसके अंदर आपको राउंड आर्मोल नापने की ज़रूरत है ना कुछ है, बस ऐसे कर दो, ये फिटिंग आपकी परफेक्ट आएगी, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देख सकते हो आप, आपका यहाँ पे फ्रंट क्रॉस हो चुका है, यानी इस तरीके से आपकी kameez cutting हो जाएगी। I hope दोस्तों आपने बहुत अच्छी तरह से समझा होगा। अब जहाँ जहाँ कट की ज़रूरत है, जैसे ये गले ब्रॉड का कट है, हम यहाँ पे कट लगा लेंगे। इसी तरीके से कमर का लेंथ का, यहाँ पर हिप की लेंथ का, चाक फोल्ड का, घेरे फोल्ड का आप कट लगा सकते हो। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखो, यहाँ पर आपका जो निशान लगाया गया है वो आपकी मेन बस्ट, देखो ये मेन बस्ट हमने नापा, इसमें तीन प्लस करा और उसके बाद हमने यहाँ पे मेजरमेंट रख दिया। अब काफ़ी लोग कहेंगे सर यहाँ तो आ, हमें समझ ही नहीं आ रहा कि आपने अपर बस्ट क्यों नहीं रखा। कभी कभी ये जो तरीके से हम रखते हैं ज़्यादातर, तो इसमें हल्की सी आर्मोल साइड में झोल आ जाती है बगल में, तो हम क्या करेंगे, कुछ नहीं, यहाँ से आधा इंच पहले हमको एक निशान ऐसे लगाना है, इस निशान को दो ढाई इंच नीचे, ज़्यादा नहीं, दो ढाई इंच नीचे, बस ऐसे करके एक निशान लगा देना है, ठीक है। बस आपको इतना काम कर देना है, कोई अपर बस्ट नापने की जरूरत नहीं है, आपकी परफेक्ट फिटिंग हो जाएगी। और यहाँ से भी आपको इस तरीके से इसको छाड़ देना है। तो ये लो आपका, आप आजमा के देख लेना, 95% तक आपको यही मिलेगा अपर बस्ट के हिसाब से। तो ये कटिंग आप देख लो कितनी शानदार हो चुकी है। तो जिस तरीके से मैंने आपको कटिंग बताई है, ऐसे कटिंग करना कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि बाजू की कटिंग कैसे होगी, लेकिन उससे पहले अगर आप यहाँ पर अपर बस के हिसाब से चल रहे हो तो इसको मेजरमेंट को नापेंगे, कितना नाप आ रहा है ये, नौ इंच, ठीक है। अब नौ को हम जब चार जगह मतलब प्लस करेंगे तो नौ नौ अठारह, अठारह अठारह छत्तीस, यहाँ पे हम नाप लिख लेते हैं छत्तीस इंच, ये हमारा तैयार नाप है। अब बाजू कटिंग में छत्तीस का बहुत अहम रोल है, इसीलिए आपको मैं बता रहा हूँ। तो चलिए अब मैं आपको बाजू कटिंग बताता हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम बताना चाहेंगे आपको सिलाई कोर्स के बारे में। अगर आपका भी सपना है कि घर बैठे सिलाई का काम सीख के खूब सारे पैसे कमाने का, तो दोस्तों आप हमारे सिलाई कोर्स से ये सपना पूरा कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, हमारी Amina Boutique की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना है। जैसे आप उसमें साइन अप करोगे, आप स्टोर में जाओगे तो आपको हमारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्स मिल जाएंगे। आपको जो भी कोर्स समझ आता है उसे आप डायरेक्ट वहाँ पे ज्वाइन करके आ, कभी भी वीडियो देख सकते हो। और दोस्तों इसके साथ ही आपको हर कोर्स पे कुछ ना कुछ कॉलिंग टाइम मिलेगा। मान लो आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप डायरेक्ट हमसे बात करके अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हो। और ये जितने भी कोर्स हैं पंद्रह नवंबर तक आपको मिल रहे हैं पूरे के पूरे फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में। तो अगर आपने अभी तक ये कोर्स ज्वाइन नहीं किया तो दोस्तों आप ज्वाइन कर सकते हो। और साथ में अगर कोई हमारे सिलाई सेंटर पे आके सिलाई का काम सीखना चाहता है तो दोस्तों स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर लीजिए। अगर आपको एप्लीकेशन भी चलाना नहीं आता तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर लेना, सारी चीज़ें आपको समझा दी जाएगी। Thank you. अब यहाँ पर मैंने पेपर लिया, इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे। अब जब बाजू कटिंग करते हैं उसमें जोड़ भी हो सकते हैं, ठीक है, बिना जोड़ के बाजू तो कभी-कभी होता है, बहुत कम चांस होता है, कपड़ा कम होगा तो। तो आप पेपर को ऐसे फोल्ड कर लें। अब यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ इस तरीके से निशान।
ये तुरपाई फोल्ड के लिए हो जाएगा निशान। अब यहाँ से हमें बाजू की लेंथ का नाप लेना है। तो यहाँ पे बाजू की लंबाई कितनी है, छः छः इंच की लंबाई है तो हम साढ़े छः रखेंगे क्योंकि आधा इंच बाजू जोड़ने में जाएगा। उसके बाद यहाँ से हमें आर्म होल लेंथ रखनी है साढ़े तीन इंच पर। बस हमें इसको सीधा मार्क कर लेना कुछ इस तरीके से। उसके बाद बाजू की मोरी का नाप रखेंगे। तो बाजू का मोरी का नाप कितना है, बारह, बारह का आधा छः। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें कौन सा मेजरमेंट रखना है, तो हमने अपर बस्ट नापी थी ना, कितनी आ रही थी, छत्तीस। बस इसे हमें सिंपल पाँच से भाग कर देना है। तो आपका नाप करीब सेवन पॉइंट वन सिक्स जो भी निकलेगा, आप इसे मान के चलो सात इंच एक सूत के आसपास आपका ये मेजरमेंट निकलेगा। अगर आप अपर बस्ट के हिसाब से नहीं चलोगे, लेकिन आपको चलना उसी नाप के हिसाब से है जो मैंने आपको बताया था। अगर आपका उन्नीस नाप यानी अड़तीस नाप होता तो अड़तीस को पाँच से भाग करेंगे तो इसमें थोड़ी लूजिंग आ जाएगी। तो अभी फिलहाल हमारा नाप कितना बन रहा है, छत्तीस को पाँच से भाग करके सात इंच एक सूत के आसपास। बस हमें इसी लाइन पर सात इंच एक सूत ऐसे निशान लगाना है और इन दोनों निशानों को ऐसे मैच कर देना है। और यहाँ पर भी जितना मार्जिन लेना है इसको ऐसे करके इसको इस तरीके से कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पे हम करेंगे कटिंग। कटिंग करने से पहले आपको इसको निशान को करीब डेढ़ इंच तक ऐसे सीधा लेके जाना है, फिर इसको हल्का हल्का घुमाते हुए ऐसे हल्का सा इस तरीके से राउंड देंगे और यहाँ पर क्वार्टर इंच तक ऐसे मिला देंगे। उसके बाद एक निशान ऐसे लेके जाएंगे और आधा इंच से ही हमें इसको ऐसे उठाना है और पौने इंच के आसपास ले जाते हुए इसको हम ऐसे मिला देंगे। तो ये जो निशान लगा दोस्तों बाजू का हो गया, मैंने देखो इसे हटा भी दिया। अब करते हैं इसकी कटिंग। तो सबसे पहले हम बाहर वाले निशान पे कटिंग करेंगे। अब देखो कभी-कभी होता है कि चौक का निशान टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, लेकिन कैंची चलेगी तो आपको इक्वल चलानी है। अब इसको बस ऐसे कट करेंगे, ऐसे कट कर देंगे और यहाँ पर इस मार्क पे इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी बाजू कटिंग हो गई। अब ये तुरपाई का फोल्ड, ये आपके बाजू के साइज का, ये आपके बाजू का सेंटर हो गया। अब उसके बाद हमें इसको ओपन करना है। हमेशा इसे ओपन करके ही आप अब फ्रंट वाली बाजू को कटिंग करेंगे। याद रखें कॉर्नर ना बने, बस इसको इस तरीके से कटिंग करते हुए फिनिशिंग के साथ इसको यहाँ पे मिला देंगे। तो इस तरीके से दोस्तों बाजू भी कटिंग हो जाएगी। तो ये जो मैंने आपको तरीका बताया बाजू कटिंग करने का, इसे आप जब आर्म होल में जोड़ोगे ना तो आपका एक सूत बड़ा ना एक सूत छोटा, बिल्कुल एकदम परफेक्ट दोस्तों ये जुड़ने वाली है। तो यहाँ पर मैंने आपको जो सिंपल kameez cutting करने का तरीका बताया, तो बेसिक यही होता है कि आप कोई भी डिजाइनिंग कमीज़ बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, तो अगर मान लो कोई डिजाइनिंग गला बना रहे हैं तो डीप नेक कमीज़ में आपको कटिंग तो ऐसे ही करनी पड़ेगी। बाद में आप सिलाई जब करेंगे तो आप कुछ भी डिजाइन डाल सकते हो। तो इस तरीके से जो आपको मैंने आज तरीका बताया, इसे फॉलो करके दोस्तों आप बनाना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ फिटिंग एकदम परफेक्ट आने वाली है। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट्स करके जरूर बताना, और दोस्तों और क्या-क्या वीडियो आप देखना चाहते हो यह भी कमेंट जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में।